दोस्तों, आज के इस वीडियो में india post में जो अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्ट पर gds यानी कि gramin dak sevak की भर्ती आई है, उसी के बारे में बात करने वाले हैं। सभी को पता है कि gds में सिलेक्शन लेने के लिए किसी प्रकार का एग्जाम वगैरह नहीं लिया जाएगा। इसमें टेंथ के परसेंटेज के आधार पर सिलेक्शन किया जाएगा। इसके कारण कई कैंडिडेट का कहना है कि gds पोस्ट पर सिलेक्शन सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट का होता है जिनके की टेंथ में 90 परसेंट से ऊपर नंबर है। लेकिन इससे पहले वाले वीडियो में मैंने जो gds के प्रीवियस ईयर का state wise minimum cut off बताया है, उसमें सबसे कम कट ऑफ असम स्टेट का देखने को मिला था, जहां की अड़सठ पॉइंट कुछ प्रतिशत अंक वाले कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन हुआ था। असम स्टेट का आप लोगों को दिखाया था कि वहां टेंथ में मिनिमम अड़सठ प्रतिशत अंक होने पर कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन हुआ था। लेकिन आज मैं आप लोगों को gds का एक और स्टेट का प्रीवियस ईयर का कट ऑफ दिखाने वाला हूं, जहां की कैंडिडेट के 45 पॉइंट कुछ प्रतिशत अंक होने पर उनका फाइनल सिलेक्शन हुआ है। साथ ही उस स्टेट का लैंग्वेज भी दिखाने वाला हूं कि उस स्टेट में किस तरह के लैंग्वेज मांगा गया है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोग दूसरे स्टेट से अप्लाई करना चाहते हैं जहां की कट ऑफ कम जाता है, तो उस स्टेट का लैंग्वेज के बारे में आप लोगों को सारी जानकारी होनी चाहिए, लिखने पढ़ने बोलने की। साथ ही टेंथ में आप लोगों का वही लैंग्वेज सब्जेक्ट है, तभी आप लोग उस स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं। उस स्टेट का जो भी लैंग्वेज है, अगर आप लोगों का टेंथ में वही लैंग्वेज सब्जेक्ट है तभी आप लोग उस स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा आप लोग उस स्टेट से अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि किस स्टेट में कैंडिडेट का टेंथ में मिनिमम 45 प्रतिशत अंक होने पर फाइनल सिलेक्शन हुआ है। उसके बाद उस स्टेट का लैंग्वेज भी देखने वाले हैं कि उस स्टेट में कौन सा लैंग्वेज मांगा जा रहा है। तो आप सभी देख सकते हैं कि ये नॉर्थ ईस्ट सर्किल का 2020 का सिलेक्शन लिस्ट है। नॉर्थ ईस्ट में कई स्टेट है, लेकिन उनमें से एक स्टेट है जहां की कैंडिडेट के टेंथ में 45 प्रतिशत अंक होने पर भी फाइनल सिलेक्शन हो जाता है। आप लोग मिजोरम स्टेट का देख सकते हैं कि मिजोरम स्टेट में एक कैंडिडेट का टेंथ में 45.6 प्रतिशत अंक होने पर फाइनल सिलेक्शन हुआ है और ये कैंडिडेट एसटी के कैंडिडेट हैं। इसी प्रकार आप लोग कई कैंडिडेट का देख सकते हैं कि एक कैंडिडेट का 50.8 प्रतिशत पर, एक कैंडिडेट का 50 प्रतिशत पर, एक कैंडिडेट का सैंतालीस पॉइंट दो प्रतिशत पर, एक कैंडिडेट का छियालीस पॉइंट छः प्रतिशत पर। वहीं यूआर का भी देख सकते हैं कि यूआर में बासठ पॉइंट दो प्रतिशत पर एक कैंडिडेट का फाइनल सिलेक्शन हुआ है। तो आप लोगों ने gds का सबसे कम स्टेट वाला कट ऑफ देखा कि मिजोरम एक ऐसा स्टेट है जहां की gds का कट ऑफ सबसे कम जाता है। मिजोरम स्टेट में पैंतालीस प्रतिशत, पचास प्रतिशत, साठ प्रतिशत वाले कैंडिडेट का भी सिलेक्शन हो जाता है। तो चलिए अब देखते हैं कि मिजोरम से दूसरे स्टेट वाले कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं या नहीं।
क्योंकि अगर आप लोग मिजोरम से फॉर्म भरना चाहते हैं तो मिजोरम में जो भी लैंग्वेज है उस लैंग्वेज के बारे में आप लोगों को सारी जानकारी लिखने, पढ़ने, बोलने की, साथ ही टेंथ में आप लोगों का वही लैंग्वेज सब्जेक्ट है, तभी आप लोग मिजोरम से फॉर्म भर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि नॉर्थ ईस्ट में कई स्टेट है जिसे कई भागों में बांटा गया है। अगर नॉर्थ ईस्ट में टोटल पोस्ट की बात करें तो लगभग साढ़े पाँच सौ के आसपास पोस्ट है। तो लैंग्वेज आप लोग देख सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट से कौन-कौन से लैंग्वेज वाले कैंडिडेट फॉर्म भर सकते हैं। बंगाली, हिंदी, इंग्लिश, मणिपुरी इंग्लिश और मिजो। खासकर मिजोरम से फॉर्म भरने के लिए आप लोगों को मिजो लैंग्वेज के बारे में सारी जानकारी होनी चाहिए, लिखने पढ़ने बोलने की सारी जानकारी होनी चाहिए, तभी आप लोग मिजोरम से फॉर्म भर सकते हैं। और अगर आप लोगों का टेंथ में मिजो लैंग्वेज सब्जेक्ट है तभी आप लोग मिजोरम से फॉर्म भर सकते हैं, अन्यथा आप लोग मिजोरम से फॉर्म नहीं भर सकते हैं। तो मैंने आप लोगों को लगभग सभी स्टेट का मिनिमम कट ऑफ दिखा दिया है कि किस स्टेट में कैंडिडेट के टेंथ में मिनिमम कितने प्रतिशत अंक होने पर उनका फाइनल सिलेक्शन हुआ है। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।